तो गाइस कैसे हैं आप लोग हमेशा की तरह आप अच्छोंगे दोस्तों आज का जो वीडियो काफी जादा इंटरस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हमारे पास वोट की तरब से एक और इंटरस्टिंग सा स्मार्ट वाच है जिसका नाम है दोस्तों वोट लूनार पीक इ जिसमा आपको AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलता, Bluetooth कॉलिंग और दोस्तों Always on डिस्प्ले जैसे फीचर मिल जाएंगे वाक्स कान वाक्स करेंगे सारे फीचर हमेशा की तरह आपको अच्छे से explain करेंगे और फुली टेस्टिंग के साथ रिभीउ करने वाले हैं अगर आप इस वाक्स को लेने की सोच रहे हो तो दोस्तों इस वाले वीडियो को देखेंगे आपको सारे confusion almost दूर हो जाएंगे तो guys वीडियो में लास्ट तक गरू बन रही है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों एक like बनता है पहले box को देख लेते हैं box हमारा कुछ इस तरिकी का मिलने वाला है सामने की तरह आपको boot की branding मिलेगी और guys यहाँ पे इनोंने कुछ की highlight mention कर रहे हैं जैसे advanced bluetooth calling और guys 1.45 इंचिस का इसमें आपको AMOLED डिस्पले देखने को मिलता है back side में आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे इनोंने कुछ की highlight mention कर रहे हैं सारे वीडियो में cover करूँगा box के अंदर आपको एक user manual देखने को मिलेगा एक आपको bunny और manufacture warranty card मिल जाता है इस वाले qr code को scan करके आप अपनी warranty claim कर पाएंगे एक card इनोंने और दे रहे हैं और दोस्तों बोट की तरफ से आपको कुछ sticker वगरा भी देखने को मिल जाते हैं एक आपको magnetic charging cable देखने को मिलती है आप Pogo pin connector के साथ cable की quality दोस्तों मुझे बढ़िया लगी है और दोस्तो length भी इनोंने काफी ठीक टाक दे रखिये तो दोस्तों काफी distance से आप अपनी watch को charge कर पाएंगे अब बात कर लीते हैं अपनी smart watch की बारे में सबसे पहले दोस्तों इसके build और design की बात करेंगे तो दोस्तों इस price segment में इसका design दोस्तों मुझे काफी interesting सा लगा है build quality की बात करेंगे तो दोस्तों dial इनोंने fully metal से बनाया है इसमें जो multi function button दे रखा है वो भी इनोंने metal से बनाया है back side में तो दोस्तों यहाँ पे इनोंने poly carmate का use किया सारे sensor charging pins इस side दोस्तों आपको speaker grill देखने को मिलेगा और guys यहाँ पे इनोंने microphone लगाया है strap की quality की बात करेंगे तो दोस्तों strap की quality मुझे बढ़िया लगे है silicon के मिल चाते strap और guys soft काफी जादा है अगर आप से long term use करेंगे तो दोस्तों आपके हाँ में racets बगरा बिल्कुल भी नहीं आएंगे buckle दोस्तों इनोंने fully metal से बनाया है और guys इसमें आपको replace वाल strap देखने को मिल जाते हैं guys आप बात कर लेते हैं इसके display के बारे में तो दोस्तों इस प्राय सेग्मेंट में इसका display मुझे काफी बढ़िया लगा है corner की side थोड़ा सा आपको कर्ब देखने को मिल जाएगा जैसे आप हांत बगर आप दोल रहे हो पानी की बूने इस पे गिर रही तो दोस्तों display पे बिल्कुल भी टिकेंगी नहीं एकदम clean हो जाएगा आपका display और guys धूल मिटी भी चिपकने वाली नहीं है जैसे कि मैं आपको बताये था इसमें आपको 1.45 इंजिस का AMOLED देखने को मिल जाएगा अभी दोस्तों इस watch को मैं अंदेरे में लेके खड़ा हूँ इससे आपको clear हो रहा होगा कि इसमें आपको AMOLED दिस्पले मिल रहा है साथी साथ इसमें मिल जाता है resolution 466 x 466 तो दोस्तों डिस्पले में colors बगर आपको अच्छे से दिखाई देते हैं और guys डिस्पले की जो softness है वो भी मुझे काफी तगड़ी लगे है outdoor की visibility की बात करूँ तो दोस्तों इस watch को अभी मैं outdoor में लेके खड़ा हूँ यहाँ पे दोस्तों काफी face दूप हो रही है तब भी दोस्तों इसके display मुझे अच्छे से दिखाई दे रहा है और guys इसमें आपको 550 nits brightness मिल रहा है तो दोस्तों outdoor में आप इसे use करो कोई भी दिक्कत बगर नहीं आएगी अच्छे से आपको दिखाई देगा और guys इसके display पे ये वाला watch face मैंने इस लिए लगा लिया है जिससे आपको इसके display में bezels बगर आच्छे से समझ में आ जाएंगे guys अब बात कर लेते इसके calling वाले feature के बारे में तो दोस्तों call आने पे कुछ इस तरीके का notification आपको दिखाई देता है जासे आप अपने call को disconnect और receive करने के बाद आपको mute करने वाला feature में लेगा volume को कम ज़्यादा कर पाएंगे और guys call को transfer भी कर पाएंगे आप अपने phone पे phone से watch पे भी कर पाएंगे और आपको disconnect करने का feature मिल जाता है इसके microphone speaker किस तरीके से बढ़ कर रहें वो भी मैं आपको test करके दिखा दीता हूँ hello hello हाँ क्या कर रहे हो कुछ नहीं बताओ यार मेरे पास एक board का smart watch है ठीक है उसी से मैं आपको calling कर रहा हूँ तो यह बताओ इसके microphone यहार किस तरीके से बढ़ कर रहे है जो बोल रहा हूँ वो आपको अच्छे से समझ में आ रहा है कोई distortion बगरा तो नहीं है ऐसा तो नहीं लग रहा है कि दूर से बात कर रहा हूँ मैं नहीं नहीं normal voice है ना अच्छा चलो ठीक है thank you so much कि sensor की accuracy की बात करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले steps count करने वाले feature को check out कर लेते हैं कि यह watch steps किस तरीके से count कर रहा है अभी मेरी watch में 531 steps count हो रहा है थोड़ा मैं चल के आऊँगा फिर मैं आपको दिखाता हूँ यह watch steps किस तरीके से count कर रहा है गाइज अभी मैं 30 steps चल के आया हूँ और दोस्तों watch ने count कर लिया है 34 तो दोस्तों यहाँ पर एक दो steps का ऊपर नीचे मुझे लगा है बैसे दोस्तों देखा जाए तो दोस्तों काफी अच्छे सी यह steps count कर रहा है इसके heart rate monitor, aspect monitor, blood pressure monitor और stress monitor को भी मैं check out करके दिखा देदा हूँ अपने professional oximeter के साथ जिससे आपको idea लग जाएगा इसके sensor किस तरीके से work कर रहे है गाइज जब मैंने heart rate की rating को check out किया तो दोस्तों मेरी watch में 71 beats per minute दिख रहा था तो दोस्तों मेरी watch में 97% अभी दिखा रहा मेरे blood में oxygen और professional oximeter में 99 दिख रहा था तो दोस्तों यहाँ पे भी मुझे almost theme reading देखने को मिल रहे थे stress monitor को check out किया तो दोस्तों यहाँ पे इसने reading सो करें 26 और दोस्तों 26 होता है normal तो दोस्तों यहाँ पे भी मुझे काफी सही reading लग रहे क्योंकि दोस्तों अभी मैं बिलकुल normal हूँ मुझे किसी बात का stress नहीं है जब मैंने blood pressure monitor को check out किया तो दोस्तों मेरी watch में 103 by 70 देख रहा है तो दोस्तों यहाँ पे भी मुझे काफी सही reading लग रहे थे क्योंकि दोस्तों normal human का जो blood pressure होता है वो इतना ही होता है surface पे रखे इसके sensor के reading को check out किया तो दोस्तों यहाँ पे इसने बहुत जल्दी से error दिखा दिया था लेकिन गाइस जब मैंने इसे soft surface पे रखे इसके sensor के reading को check out किया तो दोस्तो यहाँ पर इसने रीडिंग सो कर दिये तो दोस्तो आप लोग समझ सकते इन सब watch की जो sensor होते हैं वो किस तरीके से work करते हैं आपको professionally use करने चाहिए या नहीं करने चाहिए watch की connectivity की बात करें तो दोस्तो both sign app से आप इसे connect कर पाएंगे जो आपको app store और play store पे आसानी से मिल जाएगा और लेडी दोस्तो इस app को मैंने डाउनलोड कर लिया और दोस्तो अपनी watch को connect भी कर लिया है अपकी UI की बात हो तो दोस्तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ अपकी UI कुछ इस तरीकी से मिल जाती है सबसे पहले दोस्तो आपको health overview देखने को मिलता है यहां से दोस्तो time अगरा भी आप check out कर पाएंगे और दोस्तो यहां से बैदर update भी ले पाएंगे अगर आप exercise में जारे हो तो दोस्तो यहां पे आपको inbuilt GPS देखने को मिलता है by phone यहां पे जारे हो तो धुके प्रोफाइल देखने को मिल जाएगी अगर आप device में जारी यहां पे आपको बहुत सारे feature देखने को मिल जाते है जैसे यहां से आप अपनी बॉश की connectivity status दो चेक आउट कर पाएंगे और जुस्तो बैटरी चेक आउट कर पाएंगे watch faces देखने को मिलते, not a vacation यहां से सारे आप enable, disable कर पाएंगे यहां से दोस्तों incoming call को आप on-off कर पाएंगे, anti-lost reminder देखने को मिलता, do not disturb, alarm set कर पाएंगे, sedentary reminder measurement unit और दोस्तों date format को भी आप check out कर पाएंगे यहां से दोस्तों vibration को भी आप change कर पाएंगे, जैसे आपको off करना है vibration, bounce एक बार करना है two times करना है, यहां से आप change कर पाएंगे यहां पर आपको backlight को on-off करने का feature मिलता है और दोस्तों आप अपने तरीके से second भी select कर पाएंगे, यहां पर आपको HR setting देखने को मिलता है wake up and rise को on-off कर पाएंगे यहां पर आपको women's के लिए mensuration cycle camera control, framework, update और दोस्तों on-book बगरा भी देखने को मिल जाता है तो दोस्तों लगवग 10 contact आप अपनी watch में sign कर पाएंगे world clock यहां पर देखने को मिलेगा stock marketing बगरा देखने को मिल जाता है watch को तो मैंने connect कर लिए अपन डिवाइस में अब इसकी UI और feature को भी check out कर लिते UI दोस्तों एकदम butter smooth है यहां पर आपको कोई भी problem नहीं आने वाली अगर आप display पे थोड़ी ज़े तक खोल करके रखने हैं तो दोस्तों यहां से इसके कुछ default watch faces आप change कर पाएंगे और guys app में भी जाके आप इसके default watch faces change कर पाएंगे यहां पर आपको पूरी library देखने को मिल जाएगी और दोस्तों different different type के watch faces आपको मिल जाते हैं अगर आपको display पे अपनी photo लगाने हैं तो custom watch face पे जाके आप अपनी photo बगरा भी लगा पाएंगे इसके display पे आप right to left swap कर रहे हो तो दोस्तों यहाँ पर आपको सारी shortcut cards देखने को मिल जाते हैं सबसे पहले आपको heart rate monitor देखने को मिलेगा यहाँ से दोस्तों activity record भी आप ले पाएंगे यहाँ पर आपको मिल जाता है stress monitor SPO to monitor देखने को मिलता है यहाँ पर दोस्तों आप अपने तरीके से कोई भी component एड़ कर पाएंगे आप शुआप डाउन कर रहे हो तो दोस्तों यहाँ पर आपको shortcut panel देखने को मिल जाता है battery status इदर से आप check out कर पाएंगे देखने को मिलता है setting और दोस्तों देखने को मिल जाते है multi function button को press कर रहे हो तो दोस्तों यहाँ पर menu देखने को मिल जाता है menu में सबसे पहले आपको मिलेगा call menu अगर आप call menu में जा रहे हो तो दोस्तों यहाँ से contact sign कर पाएंगे call history dial up दोस्तों काफी अच्छे से बढ़ कर रहा था यहाँ पर मुझे कोई भी problem नहीं आया यहाँ पर आपको मिल जाता है records और दोस्तों sports पर जा रहे है तो दोस्तों यहाँ पर आपको सारे sports mode देखने को मिल जाएंगे अगर आपको कोई भी start करना है उस पर आपको tap कर देना आपका sports mode start हो जाएगा यहाँ से guys आप activity record ले पाएंगे यहाँ पर आपको heart rate monitor, stress monitor देखने हों बलता है sleep monitor, blood pressure monitor, यहाँ पर आपको sleep monitor और दोस्तों breathing exercise देखने को मिलेगा notification section, alarm set कर पाएंगे, music control देखने को मिलता है music control करने वाला feature काफी अच्छे से बग कर रहा है तो दोस्तों यहाँ से आप अपने sound को next कर पाएंगे और दोस्तों previous भी कर पाएंगे और guys play pause भी कर पाएंगे आसानी से, volume को कम जादा भी कर पाएंगे और दोस्तों इस watch से आप गाने वगरा भी सुन सकते हैं बैदर update ले पाएंगे यहाँ आपको camera control देखने को मिलता है find my phone का option find my phone का option इसमें काफी अच्छे से बग करता है मैं आपको tap करके दिखा दिता हूँ जैसे दोस्तों मैंने tap के start कर गया है मेरे phone में ring होने लग गया है तो दोस्तों आसानी से आप अपनी phone को search कर पाएंगे stop watch देखने को मिलता है timer world clock देखने को मिल जाएगा AI voice assistant और दोस्तों stocks बगरा देखने को मिल जाता है games में जारो तो दोस्तों यहाँ पापको only एक ही games देखने को मिलेगा app QR code मिल जाता है setting मिल जाएगा अब guys इसके setting को भी check out कर लेते हैं setting में सबसे पहले आपको brightness adjust करने का feature मिलता है screen पर दोस्तों password भी set कर पाएंगे dnd देखने को मिलता है language वगरा भी set कर पाएंगे और guys अच्छी बात मुझे ये लगी है इस watch कि इसमें आपको Hindi language भी मिल जाती है अगर आप menu style मिल जाएंगे तो दोस्तों यहां से लगबख six different different तरीके से आप अपने menu style को change कर पाएंगे यहांप आप को system देखने को मिलता है अगर आप always on display मिल जाएंगे तो दोस्तों यहां से आप always on display को on off कर पाएंगे और guys अगर आप digital select कर रहे तो दोस्तों आपका display कुछ इस तरीके से दिखाई देगा अगर आप pointer dial select कर रहे तो दोस्तों आपका display कुछ इस तरीके से दिखाई देने वाला है यहां से wrist अगो को भी आप on off कर पाएंगे यहांप आपको about वगरा देखने को मिल जाता है इसका जो backup and rise वाला feature वो भी काफी अच्छे से बर्क करता है, बहुत जल्दी से आपका display बर्क हो जाता है, लेकिन guys अगर आपने always on display on कर लिया, उसके बाद आपका backup and rise वाला feature बर्क नहीं करता है, यह थे watch के feature और UI, UI दोस्तों एकदम butter smooth है, जैसे कि मैं आपको बताया था, यह जैसे कि मैं आपको बताया था, पिछले कुछी दिन से इस watch को मैं test भी कर रहा हूँ, guys इसे मैंने calling के लिए use किया और दोस्तों without calling भी use कर रहा था, अगर आप इसे calling के लिए use कर रहे हो, तो दोस्तों वहाँ पर आपको दो दिन का battery backup यह smart watch आपको दे देगी, अगर आप से without calling यूज कर रहे हैं, तो दोस्तों वहाँ पर आपको 5-6 दिन का battery backup यह smart watch आपको देने वाली है, guys watch के कुछ ए extra feature के बारे में बात कहें, तो दोस्तों यह watch आपको IP67 rated मिलती है, तो दोस्तों fully possible है, इसे पेनके आप hand wash कर लो, कोई भी दिक्कत बगरा नहीं आएगी, साबर workout के दौरान अगर आपको sweating बगरा हो रही है, तब भी आप इसे use कर पाओगे, लेकिन guys swimming करते टाइम अगर आप इसे use करना चाहरे है, तो दोस्तों वहाँ के लिए आपको बिल्कुल भी recommend नहीं करूँगा, वाच का in hand look कुछ इस तरीके का आने बाला है, डाइल दोस्तों इ नयादमे में से आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, almost सभी feature men आपको अच्छे से बताए है, तो guys decision आपको से भी ले सकते हो, कि आपको इसे लेना है या नहीं लेना है, अगर आपको मेरा opinion चाहिए, तो दोस्तों इस price segment में ये watch मुझे value of money लगी है, अगर आपका budget 2230 रुपाई है, और guys round dial में AMOLED display smartwatch लेना चाहिए हो, metal body के साथ, तो दोस्तों इसे आप जरूर एक बात check out कर सकते हूँ, अगर आपसे लेना चाहिए, तो दोस्तों मैंने description में link दे रखा है, वहाँ से जाके आप असानी से purchase कर सकते हैं, तो guys, अगर आपको वीडियो सबसे पहले आपको मिल तके, तो guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, जैहिंद